नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा Court Martial के बारे में। Court Martial Zee theatre का presentation है और Zee5 पर आप इसे देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं सौरभ श्रीवास्तव। हालांकि Court Martial के नाम से ही अस्मिता थिएटर ग्रुप का भी एक प्ले है और उसके डायरेक्टर हैं अरविंद गौड़। तो बहरहाल हम बात करेंगे यहाँ Zee5 के Court Martial के बारे में। और इस थिएटर को देखने के बाद जो दो वर्ड है उसने कहिए कि मेरा पूरा जायका बिगाड़ दिया, जो मेरी धारणा थी उसको ख़त्म कर दिया एक तरह से। और ये दो वर्ड है पोएटिक जस्टिस और नैतिक अपराध। हालांकि इन दो वर्ड का क्या रेलेवेंस है और कैसे ये चीज़ मुझे ख़राब लगी, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा आपको। पहले जल्दी से स्टोरी लाइन और दूसरी चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक कोर्ट मार्शल के बारे में है। कोर्ट मार्शल यहाँ हो रहा होता है जवान रामचंद्र यानी सवार रामचंद्र का, और उस पर यह इल्ज़ाम लगता है कि जब वो गार्ड ड्यूटी में था तो उसने दो सीनियर अफसर पर गोली चलाई, जिसमें से एक अफसर का वहाँ एक अफसर का निधन हो गया और दूसरे अफसर गंभीर रूप से घायल हो गए और इन पर फिर मुकदमा चलता है। तो यहाँ जो मुकदमा चलाने वाले वकील हैं वो है मेजर अजय पुरी और वो बने हैं भगवान तिवारी, और जो defence के वकील हैं वो है कैप्टन विकास राय और वो है राजीव खंडेलवाल। तो फिर होता क्या है और क्यों इसके इस रामचंद्र ने अपने सीनियर पे गोली चलाई, ये तो आप देखेंगे ही तो ही आप जान पाएंगे। हालांकि लेकिन दोस्तों, जो presentation के बारे में अगर आप बात करें तो देखिए कि एक जो ये उत्सुकता है कि आखिर इस सवार रामचंद्र ने अपने सीनियर पे गोली क्यों चलाई और वो कोर्ट में कन्फेस भी करता है कि हाँ मैंने गोली चलाई। तो ये जो सवाल है वो हमेशा आपके साथ बना रहता है। आप आप देखते चले जाते हैं, कुछ चीज़ें हो रही हैं, घटनाक्रम हो रहा है, दलीलें हो रही हैं दोनों तरफ से, और ये उत्सुकता बनी रहती है। तो ये एक इसका अच्छा पॉइंट है। और दूसरा जो इसके स्क्रीन प्ले में हमने देखा कि बहुत सारी चीज़ें, बहुत गंभीर मुद्दों को डालने की कोशिश की गई, जैसे हिंदी राष्ट्रभाषा के रूप में या फिर महिलाओं पर जो अपराध हो रहे हैं वो उसको रखने की कोशिश की गई, नक्सलवाद की यहाँ थोड़ी सी चर्चा की गई, और जाति के कारण जो भेदभाव होता है या फिर जो लोग कुछ लोगों को ऊंची और नीची जातियों को जो मानते हैं और उसके कारण जो उनके साथ गलत हरकतें करते हैं, तो इन सब की चर्चा की गई। दोस्तों देखिए कि जो ये स्टोरी लाइन थी उसमें ये सारी चीज़ें थोड़ा सा आप अगर डाल देते तो ठीक था, लेकिन कहीं-कहीं ऐसा लगता है कि कुछ ज़्यादा हो गया, कुछ अनवांटेड हो गया और कहिए कि इसकी कोई ज़रूरत वहाँ थी नहीं। तो स्टोरी को थोड़ा सा कसने की, स्क्रीन प्ले को थोड़ा सा और कसने की यहाँ ज़रूरत थी। और दूसरा ये हम देखते हैं कि जो ये कैप्टन विकास राय है, इनके कैरेक्टर को थोड़ा कुछ ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ा करके दिखाया गया और कुछ ज़्यादा ग्लैमराइज करने की कोशिश की गई। तो देखिए वो एक सिंपल defence लॉयर है और उनको हीरो के रूप में प्रेजेंट करने के लिए कुछ अलग करने की ज़रूरत यहाँ थी नहीं।
इसके अलावा देखिए दोस्तों, जो म्यूज़िक है वो ठीक है, हालांकि कहीं-कहीं लाउड हो जाता है, और जो स्टेज अरेंजमेंट है वो बहुत ही अच्छा है। तो अब मैं बात करूंगा उन दो शब्दों के बारे में जिसने मेरी धारणा को ख़राब कर दिया, और वो दो शब्द हैं पोएटिक जस्टिस और नैतिक अपराध। तो देखिए, इस कहानी में आप देखते हैं कि कहा जाता है कि किसी भी जाति के लोगों को जाति सूचक शब्द के साथ पुकारना नैतिक अपराध है। ये बहुत ही गलत कंसेप्ट है, ये नैतिक नहीं कानूनन अपराध है, और ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है इसके स्क्रीन प्ले का। और दूसरी बात, जो पोएटिक जस्टिस की बात हो रही है, देखिए कि अगर कोई किसी को गाली दे रहा है और उसके बदले उसे मौत मिल जाती है तो आप इसे पोएटिक जस्टिस नहीं कह सकते। ये एक कंगारू कानून में ही हो सकता है, क्योंकि जो अलग अलग तरह के अपराध हैं उनके लिए अलग अलग तरह की सज़ा तय की गई है और मौत की सज़ा एक्सट्रीम मामलों में ही होती है। देख, एक्टिंग की बात करिए अगर आप, तो राजीव खंडेलवाल बहुत जल्द ही आपको यहाँ सेना के अधिकारी के रूप में दिखे हैं, इससे पहले अतीत में दिखे थे। राजीव खंडेलवाल एक बढ़िया कलाकार है, बहुत अच्छा उन्होंने अभिनय किया है और उनकी डायलॉग डिलीवरी भी बहुत जगह बहुत ही शानदार रही है। इसके अलावा जो मेजर अजय पुरी बने हुए हैं भगवान तिवारी, वो कई दृश्य ऐसे हैं जिसमें वो हावी हो जाते हैं, बहुत शानदार तरीके से वो आपके सामने आते हैं। जो सवार रामचंद्र की भूमिका में आप देखते हैं स्वप्निल कोटीवार को, और वो भी अपनी भूमिका में बहुत अच्छे लगे हैं और लास्ट के एक दो दृश्य में तो उन्होंने कमाल ही कर दिया है। कैप्टन बी डी कपूर है, सक्षम दाइमा, और वो भी अच्छे लगे हैं। तो कुल मिलाकर के ये है कि एक अच्छी कहानी है, अच्छे ढंग से प्रेजेंट की जा सकती थी, हालांकि कुछ कमियां रह गई है। तो एक बार देखने लायक ये कहानी है, न अच्छी न बुरी, पाँच में से ढाई अंक देना ठीक रहेगा। तो दोस्तों, कोर्ट मार्शल के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज़, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि अभी अभी सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।